Madhuri Dixit की अगर बात करें तो उन्हें 90s की डीवा कहा जाता है। बेहद खूबसूरत Madhuri Dixit है और उनके बाल भी बहुत खूबसूरत है। और किसी भी लड़की के लिए, सिर्फ एक्ट्रेस के लिए नहीं बल्कि फॉर एनी गर्ल, उसके बाल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या आप जानते हैं कि Madhuri Dixit को एक टाइम पर अपने बाल पूरी तरह से कटवाने पड़े थे और वो गंजी हो गई थी। आज तक माधुरी की लाइफ का ये किस्सा कोई नहीं जानता है और किसी ने भी माधुरी को बिना बालों के नहीं देखा है। माधुरी ने अब उस किस्से का खुलासा किया है। माधुरी ने बताया कि ये किस्सा दिवाली के टाइम का ही है। वो अपनी सोसाइटी में पटाखे फोड़ रही थी। तब उनकी सोसाइटी में एक दूसरा लड़का था जो हाथ में पटाखे फोड़ रहा था। उसने एक पटाखा जलाया और पटाखा जलाते ही उसने माधुरी की तरफ फेंक दिया। वो पटाखा जाकर माधुरी के बालों में लगा और माधुरी के बाल जल गए। आग तो बुझा दी गई, लेकिन आग के कारण माधुरी के बाल पूरी तरह जल गए और उनकी ये हालत हो गई कि माधुरी के पिता ने फिर उनका पूरा हेड शेव करवा दिया था। इसके बाद कई महीनों तक माधुरी को बिना बालों के ही रहना पड़ा था। माधुरी के लिए वो इंसिडेंट किसी ट्रॉमा से कम नहीं था। उस इंसिडेंट के बाद माधुरी ने पटाखे जलाना भी छोड़ दिया। पटाखों से वो डरने लगी, वरना उससे पहले वो दिवाली पर खूब पटाखे जलाया करती थी। माधुरी ने इस बात का खुलासा अपने लेटेस्ट इंटरव्यू में किया है और क्योंकि ये इंसिडेंट तब का है जब तक माधुरी हीरोइन नहीं बनी थी, यही कारण है या उनकी लाइफ के इस किस्से के बारे में कोई नहीं जानता है।